रास्ट्य जनता अदल के रास्ट्य अध्यक्ष हमारे पिता आदर्ने श्री लालू पिर्शाद यादर जी, कॉंग्रेस पार्टी के रास्ट अध्यक्ष आदर्ने मलिकार्जुन खरगे साहब जी, कॉंग्रेस पार्टी के नौजवानों के नेता आदन्य राहूल गांधी जी यूपी के भावी मुख्यमंत्री आदन्य अखलेश यादव जी सीता रम यचुरी साहब जी दिपांकर साहब जी दी राजा जी बहागर बंधन के सभी नेता गन पददिकारी गन कारिकरता गन बिहार के दूर दराज से आए हुए सभी लोगों का आज के कारिकरम में आप लोगों का हाथ जोर करके आप सब लोगों का स्वागत करते हैं आप सब लोगों का अभिनांदन करते हैं और बिहार की पावन मिट्टी का वंधन हम करते हैं. आप सब लोग को को सलाम है, प्रणाम है, अदाब है और बड़ों का शंपश्ट करते हैं, माता बैनों को प्रणाम करते हैं, बच्चों को देल सारा प्रेम और हमारे उम्र के नौज़वान भाईयों को यही से गले लगात कि मैदान में तो इतने लाखों लाग दस लाग से जाधा लोग आ गया है लेकिन सरकों पर पट्टर के कई लोग अभी बाहर फशे हुए है प्रशाशन ने रात बर तंग किया लेकिन फिर भी आप लोगों ने मजबूत इरादे के साथ आप सब लोगे आए तो आप सब लोगों का हम धन्यवाद करते हैं 3500 किलोमेटर हम लोगों ने दस दिन में पुरे बिहार घूमने का काम किया और आप लोगों को हमने आमंतरन किया था कि आप सब लोग पट्टा चले और इतनी बरी संख्या में आप लोग आए हैं तो आज रिकॉर्ड टूटा है पूरी रैलियों का जो है रिकॉर्ड टूटा है यही गांधी मैदान है यहां राजजितिक रैलिया तो होती थी लेकिन जब तेजश्वी 17 माहिने सरकार में था तो नौकरी का भी रैला यही श्री मैदान से एक साथ बो लाख लोगों को हमने निर्थी पत्र बटवाया था याद है कि नहीं है तो रोजगार मेला भी रोजगार रैली भी हम लोगों ने इस धती पे किया है उसलिए आप सब लोग जो विश्वास के साथ आए हैं अपने भाई को अपने बेटे को आप्षिवाद दे देने के लिए इसके लिए आप सब लोगों को हम धन्यवाद देना चाहते हैं आप सब लोग जानते हैं चाचा जी पलड़ गे लेकिन पलड़ गे तो जहां भी रहें सुखी रहें आप लोग तो जानते हैं हम आप से पूछना चाहते हैं सबसे पहली बार आपने किसके मूँ से सुना था दस लाग नोक रीका पक्ता में बियार में पोश्टर लगवारे हैं नितीश कुमार जी हमारे आदर दिया है हमारे चाचा है हम उनका आदर करते हैं सम्मान करते हैं बुजूर्ग हो गए लेकिन पोश्टर लगवारे कि रोजगार मतलब नितीश कुमार यह वहीं नितीश कुमार जी है जब 2020 में हमने वादा किया था कि दस लाग सरकारी नौकरी देगे तो मुक्ष मंतिजी ने कहां तक कहां से आएगा पैसा अपने बाप के पास सिला करके बेतन बातेगा और संभाव है सोचो जो 17 साल में नहीं हुआ उसी मुक्ष मंतिरी से उनी के हाटों 17 महीनों में हमने इसी मैदान में लगब पाश लाग लोगों को सरकारी नौकरी हम लोगों ने दिलवाने का काम किया मांगर बंदन के साथिय को भी धन्यवाद देते कि भी प्रिच्टिती में भी दूलोगों ने हमारा साथ दिया लेफ्ट की पार्टियां कॉग्रेस पार्टियों ने लेकिन 17 महीने में हम लोगों ने किता काम किया जातिया धारित गंणा कराई आरेक्शन की सीमा 75% कराया अतिक पिछलों भाईयों क हम लोगों ने 24 पर्चत बढ़ाया पिछले भाईयों का बढ़ाया हम लोगों ने दलिक बातरिक भाईयों का बढ़ाया हमने आदिवासी भाईयों का बढ़ाया जो काम अजादी के बाद से अब तक नहीं हुआ था किसी सरकार ने नहीं किया था उस काम को बिहार में हम कर दो किया मंता आशा का भी फाइल कर चुके हैं लेकिन मुखमांती जी कहीं माइनों से रोग करके रखें कैबिट पर फाइल नहीं आने दे रहें स्वास्विबाग से एक लाग 30,000 का पब्लिक हेल्ड केटर का फाइल दबार करके रखें हैं लेकिन कितना भी दबाएंगे त आपको आपका अधिकार दिला करके रहेगा तो इस लड़ाई में साथ है की नहीं है दोनों हाथ उटा के बताइए अगर आप साथ दोगे तो तेज़ेश्वी मर मिट्ट को तैयार है आपके लिए कुछ लोग कहते रहते हैं कि माई की पाटी है मुसल्मान यादव की पाटी है हम कहना चाहते हैं माई के साथ साथ बाप की भी पाटी है ये माई बाप की पाटी है बी से बहुजन ए से अगरा दूसरे ए से आधियाबादी महिला और पी से पूर यारी बाप यारी माई आप हमारी जंता है आप ही हमारी ताकत है आप ही हमारी प्रेड़ना है आप सब लोगों का अशिर्वाद हमेशा आप लोगों का मिलता रहा है उसी ताकत के बदर्लाग आगे की लड़ाई हम लोग लग रहे है तो आप लोगों का साथ है ना विश्वास दिलाते हैं आप मौप्धी जी कुछ भी कहते रहे हैं लेकिन आज योफ का मतलब अन्ट से सब्सक्राइब करते हैं इस तोड़ लिया जाता है अरे कुछ विदाय की धर से उधर कर दे कोई फ़र्क नहीं पदने वाला है लेकिन जनता को कहां से खरी देंगे जनता जवाद देगी जवाद दीजे यह ना कुछ लोग दर के खाड़न कुछ लोग लालच के खाड़न घुटने तेक से मोदी जी क्या आगे बाट पा क्या गे लेकिन मुझे गर्व है अपने पितापाण कि तरह भी कोशिश किया जुखाने का लेकिन हमारे पिता ने दरने का काम किया कभी जुके नहीं कभी दरे नहीं और हम विश्वाद दिराते हैं जब लालू जी नहीं दरे तो उनका बेटा दरेगा लडेंगे आक्री सास्ता ये विचार धाना की ननाई है और आप सब लोगों को साथ आना होगा सभी समाजवादी भाईयों को साथ आना होगा कभी राओ जी को ईडी का समन अभी दे के उत्तर प्रदेश में गडबंदन हुआ हमारे बड़े भाई को तुनाच CBI के लोग आगे अकिले जी को समन भेज दिया हमारे तो पुरे परिवार को समन भेजा ही लेकिन हम लोग दरने वाले लोग नहीं है ये बीजेपी के IT सेल वाले लोग से हम लोग दरेंगे हम लोग दरेंग नहीं ना जुकेंगे जंता की लराई में जंता के साथ खड़े रहेंगे आप सब लोग वाशींग मशी तो सुनते थे ब loting machine कितना बावा से भ़ष्टचारी जो का वो बीजेपी में जाता है तो उसका धुराई हो जाता है साफ हो जाता है लेकिन बीजेपी वाशिंग मशीन के साथ-साथ दस्टमिन वाली पार्टी हो गई है, कुरा जान हो गया है, सब पार्टी का कुरा जाकर के बीजेपी में चला जारा है, उसलिए ये वाशिंग मशीन के साथ-साथ दस्टमिन वाली पार्टी है, यह आप जानते हैं, बीजेप जो है राउट बाउट है बर बोला है लेकिन आप सब लोगों को बोलेगे कि ये जो उत्मुक्तमलत इजिन को बनाया है जो बर बोले है चोदा साल से चुनाओं नहीं लड़े हैं चुनाओं नहीं लड़े और लड़े और जीते हैं तो आजेडी से लड़े हैं और जीते हैं आखरी बार भी अरे अमोरे चाचा तो पंटी मुआते ही है लेकिन सब्राज शौजी भी कि हम नहीं है पाथ पंटी बदल चुके है और आज तक चुनाओ नहीं लेड़े तो ज्यादा हम लोग क्या कहें लेकिन मोदी जी आये थे कलिया क्या बोल करके गए वही जुमला वही पक्वास की बाते जूट प्रचार हम तो शुरू से कहते हैं मोदी जूट बोलने के साक्ट्री है मैनुफेक्शनर है मोदी जी होट सुनर के साथ डिस्ट्रीटर भी है जूट बोलने के आप लोगों ने पिछले बार चालीस में से उन चालीस MP बीजेपी को जिताया आज य ने कोई करखा ना दिया कोई नौक्रिया दी पलाइंडों का गरी भी बिटता ही क्या महगाई कम की कहां से फिर भी आर को विशेश राज का दर्जा देना था वो भी नहीं दे पाएं जरा सवाल किजेगा कि आप कहते थे दोदो करोर रोजगार देए पंदा पंदा लाग क्या हुआ इसलिए आने वारे समय में आख लंग करके आप लोग निर्ना लीजेगा और वोट देने काम किजेगा तो आप सब लोगो को यह कहना है कि भासपा के लोग गोबर को भी गाजर का हलुआ देकर के परोज देते हैं इतना जूट बोलता है यह लोग बता गोबर को जाजर का बेना करके घुत परोज देते हैं जुट्था लोग हैं यह लोग इसलिए डमाइते प्रदाल मतिजी बोल रहे थे हमारे पिता के बारे हम तो ईंडरेक्ट बोले कि अपने पिता का नाम क्यूkrit नहीं लेता है अपने पिता का काम क्यों नहीं एक जिनाता है मोदी कि खोड़ा कान खोल के सुनिये आज इसी ब्यार की धर्टी से हम बोल रहे हैं किल आपने बोला आज उसका जवाब देने हम आए हैं चेश्मा साफ कर लिजिए खोल के ये नजारा देखो चंद सलाब है मोदी जी जरा बताईए नब्वे अजार करोर का मुनाफ़ा यू पिए वन में हुआ था लालू जी ने एप्यासिक काम क्या आज तक रेलवे को मुनाफ़ा नहीं हुआ था लालू जी ने नब्वे अजार करोर का मुनाफ़ा बांतिया रेल को दिया था थोड़ा आप बता द कुली भाई था मौक 곡 लेंगा टेले गा काम किया जरा वो पताकर लिखे ये तो लालु जी घुन लाक ए फ्दिर्गारा घडिके हैा अपने क्या किया बियार में चत्ता करकाना से लेखे तीन्सार थैकर भी दिया आपके रहते हुए दस साल आपने क्या किया अरे लालू जी मुतमजी थे जो देश में कभी नहीं हुआ मांसिक गुलावी से मुक्ती लालू जी ने दिलाया बिहान में सबाजिक नहीं करके दिखाया गरीबों को आवास दिया आज कोई भी गरीब 90 के बाद अपना अधिकार के लिए लड़ना जानता है अजी पिछला लड़ना जानता है दलित लड़ना जानता है अधिवासी लड़ना जानता है अच्छा के एक भाई लड़ना जानते है अब कोई चपल कुआ देगा अब कोई कुवा का पानी नहीं पीने देगा अरे अब कुवा का पानी नहीं दस दस को कुवा बना लेगा अजर्वात परे तो उनी लोगों को पाली पिला देगा क्या बात करते हैं ये लोग उसले बात पाके लोग के वार बक्वास बोलते हैं जूट बोलते हैं बोलते हैं परिवारवादी लोग है परिवारवादी लोग है मान जी जी का बेटा को मंतरी बना दिये वो परिवारवाद नहीं है तो इसलिए जादा कुछ इन लोगों पर हम नहीं कहिए लेकिन मानने नितीश कबार जी यूटन जो लिए है समझे कि अब हमको लगता है कि राज सरकार को इंशोरेंस अब भीमा करा लेना चाहिए अब मोदी जी कल कह रहे थे मोदी की बड़ी बजबूत गारंटी है मोदी की गारंटी मोदी की गारंटी अरे मोदी जी जी जब हमारे चाचा का गारंटी लेकि लिखाओ क्या हमारे चाचा का गारंटी ले सकता है कोई अले बताओ कोई ले सकता है क्यों जब चाचा बोल रहते कि अब हम नहीं जाएंगे कहीं अब हम यहीं रहेंगे और जीवर तो मोदी जी हसने लग गये क्यों हस रहते भाई मोदी जी क्यों हस रहते हमारे चाचा को बार बार यह क्यों बोलना परता है कि हम जो है अब कहीं नहीं जाएंगे मुझ जाएगे, मिट जाएगे, मिट्टी में मिल जाएगे, लेकिन हम कहीं नहीं जाएगे. एक और गाना सुने है आप लोग, जितिक रोशन का फिन का गाना है. इधर चला बे, वदर चला, इधर चला, जाने कहां बे, इधर चला, अजये फिसल गया. अरे चाचा जी चलिए आप बुज़ोर गया आपको यहीं से हाजोर तके पंदान लेकिन एक बात कहा है जद्यू 2024 में खत्मा हो जाएगे यह मेरा कहना है बताओ सची बात है कि ले जद्यू का भविश है क्या कोई भविश नहीं है आप इधर चलिए उधर चलिए अब आपक आप सब लोगों को यह कहना है एक तरफ इन लोगों का गड़बंधन जो है एक तरफ फिरकाप्रस्त है और उनके साथ मौका प्रस्त है लोग है एक तरफ फिरकाप्रस्त एक तरफ मौका प्रस्त लोग है इसलिए आप सब लोगों को जादा कुछ हम नहीं कहींगे लेकिन कि आप यहीं किया है कि आप सब लोग गरीबों को जोड़ने का काम किजे दलित बाइयों को सम्वान दीजे